हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको पॉलीमर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के प्रैक्टिस कराने वाला हूं स्टूडेंट्स। तो आपके लिए मैंने पॉलीमर के कुछ वीडियोस बना रखे हैं जिसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। स्टूडेंट्स, उन वीडियोस को आप देखें, समझें और अपने आप को जज करें कि आपको कितना समझ में आया है। तो आपके सामने स्टूडेंट्स कुछ क्वेश्चंस मैं बोल रहा हूं, लिखा हुआ है, पहले आप इसको सॉल्व करने की कोशिश करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, बताएं आपको कितना तैयारी है। देखिए आपके क्वेश्चन, ये मैंने क्वेश्चन लिख दिया है, पढ़ें इसको, ठीक है, और मुझे सॉल्व कर कर बताएं कि क्या आपको कितना समझ में आ रहा है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, देख सकते हैं। वीडियो को चाहो तो पास पॉज करो और देखो। ये नेक्स्ट क्वेश्चन ये देख सकते हैं, इसका आंसर और जस्टिफाई जस्टिफिकेशन मैं देने वाला हूं, आप देख लें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, ये है नेक्स्ट क्वेश्चन, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। वीडियो को पॉज कर ले और मुझे बता दें कि आपको बन रहा है नहीं बन रहा है, जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन कमेंट करें। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिख रखा है स्टूडेंट्स। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट, देखें और बनाए कोशिश करें, फिर मैं आपको पूरा एक्सप्लेन भी करता हूं। ऑप्शन डी ये लिखा हुआ है एस बी आर, और ये लास्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट, ठीक है, ऑप्शन डी इधर पे टेफ्लॉन है, ठीक है। चलिए मैं आपको रिवाइज कराता हूं इसका। तो I hope आपने बना लिया होगा। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। निम्न में से कौन सा बहुलक प्राकृतिक है? Which of the following is natural polymer, जो प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। तो ऑब्वियसली इसमें तो आंसर क्या होगा? प्रोटीन। प्रोटीन तो हम बनाते नहीं है, ये नेचर में मिलता है, ठीक है स्टूडेंट्स। अच्छा, अब देखिए, रबर को सल्फर के साथ गर्म करना कहलाता है। तो हमने स्टूडेंट्स अपने प्रीवियस वीडियो में बताया है हीटिंग ऑफ रबर, जो रबर होता है उसको सल्फर के साथ में क्यों गर्म करते हैं। तो आपको खुद पता है स्टूडेंट्स, रबर जो होता है वो कमजोर होता है। कौन सा रबर कमजोर होता है, कौन सा कमजोर, कौन सा रबर मजबूत नहीं होता है? तो प्राकृतिक रबर, <coughs> सॉरी। और प्राकृतिक रबर में मजबूती लाने के लिए उसे सल्फर के साथ में गर्म करते हैं ताकि वो थोड़ा सा मजबूत हो जाए। और इस प्रक्रम को हम बोलते हैं वल्कनीकरण, हिंदी में वल्कनीकरण कहते हैं, इसी को हिंदी में बोलते हैं वल्कनीकरण और इंग्लिश नाम है वोल्केनाइजेशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा स्टूडेंट्स, ये तो बहुत ही बहुत ही बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है कि PVC polymer can be prepared by, Which of the following, ये विच ऑफ द फॉलोइंग निम्न में से पीवीसी पॉलीमर कैसे बनता है? तो पीवीसी स्टूडेंट्स होता है, इसका फुल नेम होता है, मैं फुल नेम क्या बोलते हैं, इसका फुल नेम होता है पॉलीविनाइल क्लोराइड, पॉलीविनाइल क्लोराइड। और मैं आपको बताऊं पीवीसी तो बहुत पॉपुलर है आजकल, जो जितनी भी नल का जो पाइपलाइन होता है या बिजली फिटिंग के लिए जो पाइपलाइन यूज होता है वो पीवीसी का ही होता है। अब ये पीवीसी किससे मिलकर बना होता है, देखो इसमें क्लोरीन है, क्लोराइड है। तो आपके लिए बताते हैं C H two double bond C H two, ना ना ये तो इथीन है, ये इथीन है। इथीन में से मैंने बता रखा है कि एक क्लोरीन एक हाइड्रोजन को माइनस कर दो तो ये क्या हो जाएगा student, C H two double bond C H, और एक हाइड्रोजन की जगह पर मैंने क्या लगा लिया स्टूडेंट, क्लोरीन लगा लिया, ये क्लोरीन। तो इसको हम बोलते हैं विनाइल क्लोराइड। विनाइल क्लोराइड से मिलकर क्या बनता है स्टूडेंट, पॉलीविनाइल क्लोराइड। ठीक है, तो हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है next question. Which of the following is thermosetting polymer, निम्न में से कौन सा थर्मोसेटिंग पॉलीमर है? थर्मोसेटिंग पॉलीमर क्या होता है? तो स्टूडेंट्स पहले तो समझ लेना, मैं आपको दो मिनट में रिवाइज करा देता हूं। पॉलीमर जो होता है वो कुछ पॉलीमर होते हैं कमजोर, कुछ होते हैं मजबूत और कुछ होते हैं बहुत मजबूत। ठीक है, तो पॉलीमर को मैंने इस आधार पे चार कैटेगरी में डिवाइड किया है। बहुत ही सिंपल चार कैटेगरी, कौन कौन से चार कैटेगरी होते हैं मैं आपको बोलता हूं और विथ एग्जांपल भी बोलूंगा, फिर इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। एक होता है इलास्टोमर। क्या होता है स्टूडेंट्स? इलास्टोमर, नाम से ही समझ में आ रहा है, ये वो पॉलीमर होते हैं जिसमें इलास्टिक गुण होता है। इलास्टिक गुण जैसे रबर, रबर किस कैटेगरी में आएगा? इलास्टोमर। मतलब रबर एक सबसे वीक, सबसे कमजोर, सबसे घटिया टाइप का पॉलीमर है, ऐसा भी बोल सकते हैं, मतलब स्ट्रेंथ वाइज बात किया जाए तो। उसके बाद दूसरा होता है स्टूडेंट्स फाइबर। फाइबर, ठीक है, फाइबर जो होता है वो मजबूत होता है। जैसे आपने आजकल देखा होगा जितनी भी गाड़ियां होती हैं लगभग सब गाड़ियों में फाइबर बॉडी होता है, ठीक है ना। देखा होगा जैसे कार का जो सामने का बम्पर होता है या आजकल स्कूटी होता है या जो बाइक होता है उसमें भी कुछ प्लास्टिक जो यूज करते हैं वो that is not a plastic, वो होता है फाइबर। मतलब ये थोड़ा एक्चुअली ये थोड़ा नहीं ठीक ठाक स्ट्रांग होता है, ये बोल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद तीसरा जो कैटेगरी होता है स्टूडेंट्स वो होता है थर्मोप्लास्टिक। थर्मोप्लास्टिक तो स्टूडेंट्स थर्मोप्लास्टिक क्या होता है? थर्मोप्लास्टिक मतलब जिसको हम नॉर्मली अपने डेली लाइफ में जो प्लास्टिक शब्द यूज करते हैं, प्लास्टिक का डिब्बा है, प्लास्टिक का ये पेन है, ठीक है, तो जो नॉर्मली हम जो प्लास्टिक शब्द यूज करते हैं वो एक्चुअली है थर्मोप्लास्टिक। तो जो खुद सोचो स्टूडेंट, जो फाइबर जो होता है वो प्लास्टिक से मजबूत होता है, मतलब सबसे मजबूत इन तीन में सबसे मजबूत कौन होता है? ये होगा, ठीक है। चलो इसको नंबरिंग भी कर देते हैं, मैं इसको बोल देता हूं ए, ये होते हैं बी, इसको मैंने बोल दिया सी, और फोर्थ होता है और जो लास्ट होता है वो है थर्मोसेटिंग, थर्मोसेटिंग। ठीक है स्टूडेंट्स, तो थर्मोसेटिंग को मैं बोल देता हूं डी। और ये जो थर्मोसेटिंग होता है ना, ये काफी मजबूत पॉलीमर होता है स्टूडेंट। जैसे आप खुद सोचो, आप घर में कुकर यूज करते हैं ना, कुकर का जो हैंडल होता है, क्या वो प्लास्टिक का होता है, क्या वो रबर का होता है? नहीं, वो होता है थर्मोसेटिंग, थर्मोसेटिंग मटेरियल का बना होता है। आप खुद सोचो, वो कुकर इतना गर्म हो जाता है फिर भी वो रबर टाइप का जो दिखता है काले कलर का, वो पिघलता नहीं है, मतलब वो काफी मजबूत होता है। तो मजबूती के आधार पे बोलें तो सबसे कमजोर होता है ए थर् इलास्टोमर्स, ठीक है, उससे थोड़ा मजबूत होगा सी, उससे थोड़ा मजबूत होगा बी, और सबसे मजबूत कौन होता है स्टूडेंट्स? थर्मोसेटिंग। तो यहां देख लेते हैं निम्न में से कौन सा थर्मोसेटिंग बहुलक है। तो आप इसको याद रखने वाले हैं, इसका एग्जाम्पल क्या है? बेकेलाइट। जो कुकर का हैंडल होता है वो बेकेलाइट का होता है। एसबीआर एक प्रकार का रबर है, ठीक है, इसका फुल नाम होता है स्टायरीन ब्यूटाडाइन रबर, ठीक। तो ये रबर है जो इलास्टोमर्स की कैटेगरी में आता है। बाकी जो नाइलॉन होते हैं वो कौन सी कैटेगरी में आएंगे स्टूडेंट्स? फाइबर में आते हैं। नाइलॉन थोड़ा मजबूत होता है, आपने सुन रखा होगा, तो they are fibres. Now come to the next question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी सिंपल है स्टूडेंट्स। तो the question is which of the following is a copolymer formed by condensation polymerization. तो उद्देश्य स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का जो उद्देश्य है वो दो शब्द को समझना है। एक तो है कोपॉलीमर क्या होता है, जिसको हिंदी में हम बोलते हैं सहबहुलक, ठीक है, और दूसरा इसमें शब्द है कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं संघनन, ठीक है। कोपॉलीमर हम किसको बोलते हैं स्टूडेंट? जिसमें कम से कम दो मोनोमर हो, एक मोनोमर दूसरा मोनोमर, ये कंबाइन होकर क्या बना ले, एक पॉलीमर बना ले, ठीक है, इसको हम बोलते हैं कोपॉलीमर। कौन सा? जिसमें कम से कम दो मोनोमर आपस में जुड़ते हो, और जैसा पॉलीमर जिसमें केवल एक ही मोनोमर आपस में कंबाइन होता हो उसको हम बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं होमोपॉलीमर। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? होमोपॉलीमर, ठीक है। तो कोपॉलीमर में कितने, आ, कितने मोनोमर होंगे? कम से कम दो तो होंगे होंगे। चलिए अब देखते हैं, अब भी देखते हैं कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन, और इनका सारा डिटेल मैं अपने प्रीवियस वीडियो में दे रखा हूं स्टूडेंट्स, आप उसको भी देख लीजिए, है ना। तो कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन क्या होता है? तो कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन नाम से समझ में आ रहा है, जब हम दो, दो पॉलीमर, दो मोनोमर आपस में जब कंबाइंड होते हैं तो एक पॉलीमर बना, ठीक है, एक पॉलीमर बना। इस पॉलीमर को मैंने क्या बोला है, इस पॉलीमर को मैंने कहा दिया है ये है कोपॉलीमर, समझ में आया? अच्छा, अब इसके बनने के दौरान कुछ छोटा अणु निकलता है, यदि निकलता है तो हम उसको बोलते हैं कि ये जो पॉलीमर जो बना है वो एक प्रकार का कोपॉलीमर है और कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन प्रक्रम से बनता है। तो कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन हम किससे कह रहे हैं? वो प्रक्रम, वो प्रोसेस जिसमें जब दो मोनोमर आपस में कंबाइन होते हैं तो एक छोटा अणु सह उत्पाद के रूप में निकलता है। क्लियर हो गया? तो यहाँ पर आपको समझना होगा कि जो टेरिलीन होता है स्टूडेंट्स, ये एक ये एक प्रकार का कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन से बनता है जिसमें H2O निकलता है और ये एक प्रकार का कोपॉलीमराइज कोपॉलीमर भी है। तो स्टूडेंट्स अब मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन भी दे देता हूँ। टेरिलीन को हम डेक्रॉन भी कहते हैं, याद रखने वाले हो, टेरिलीन या डेक्रॉन। अब ये बता देते हैं आपको कि आखिर ये कैसे बनता होगा और आखिर H2O कैसे निकलता है। तो स्टूडेंट्स मैं आपको बता देता हूं, बहुत सी सिंपल तरीके इसको समझना। ये मैंने बनाया C H two C H two O H, ठीक है, C H two C H two दो बार लिखा, ओ एच ओ एच एक एक साइड पे लिखा, और ये कितने अणु लिए मैंने, एन अणु लिए, और इसको हम बोलते हैं इथिलीन ग्लाइकॉल। क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? इथिलीन, इथिलीन ग्लाइकॉल। अब इथिलीन ग्लाइकॉल को मैंने थैलिक एसिड के साथ में ट्रीट कर दिया। अब जो, जो थैलिक एसिड होता है वो इस, स्पेशली उसका स्पेलिंग जो होता है वो कुछ इस प्रकार से होता है, टरथैलिक एसिड, टरथैलिक एसिड हम इसको प्रोनाउंस करेंगे, ठीक है। और ये होता क्या है, एसिड है मतलब इसमें सी ओ ओ एच होता है। देखो स्टूडेंट्स आपको केयरफुली आप सुनना होगा। ये मैंने एक बेंजीन रिंग बनाया, बहुत सिंपल सा, और यहाँ मैंने लगा दिया एक साइड पे सी ओ ओ एच मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड वाला ग्रुप, और इधर भी मैंने लगा दिया C double bond O O H. और जब ये कंबाइन होंगे स्टूडेंट, ध्यान से देखोगे, जब ये कंबाइन होंगे तो यहाँ से ओ एच निकला और यहाँ से एच निकला, क्या निकल गया, एच टू ओ। देख सकते हो यहाँ का एक एच, यहाँ का एक एच और ओ, एच टू ओ निकल गया। वैसे ही यहाँ का ओ एच निकलेगा और इसके अगले जो पॉलीमर है ना, तो ऐसे बहुत सारे कंबाइन होते जाएँगे और यहाँ से एच निकाल लो, एच टू ओ निकाल लो, तो जो बचेगा उसको आप जोड़कर लिखना चाहें स्टूडेंट्स तो ये कुछ इस तरीके से होगा, ये C H two C H two O. और इसमें मैं आपको एक एक्स्ट्रा बात भी बताने वाला हूँ, ध्यान से आप देखते रहें ताकि आपको कोई किसी प्रकार का भी क्वेश्चन पूछे तो आप उसको डील कर सकें, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से बनने वाला है, ये मैंने इसको कंबाइन कर दिया। और ये कितने बार कंबाइन होंगे स्टूडेंट्स, ये एन टाइम्स कंबाइन होगा। अब नोटिस करो, ये तो खैर हो गया कि टेरिलीन या डेक्रॉन जिसमें एच टू ओ का अणु निकल रहा है। बाकी नियोप्रीन क्या होता है, नियोप्रीन एक प्रकार का रबर होता है। क्या होता है, एक प्रकार का रबर होता है, इसमें भी सीधे सीधे कंबाइन होते हैं। ब्यूना एन और ब्यूना एस भी एक प्रकार के सभी रबर हैं, सब ये सिंथेटिक रबर होते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पर एक स्पेशली नोटिस करना, सी ओ ओ और इस सी के साथ में इधर भी एक बेंजीन रिंग जुड़ा हुआ है, मतलब ये भी कार्बन है, और इस ओ के साथ में इधर भी कार्बन है। मतलब ये जो ग्रुप होता है ना स्टूडेंट्स, इसको हम बोलते हैं, एक्चुअली हम इसके केमिस्ट्री के लैंग्वेज में हम बोलते हैं एस्टर ग्रुप है। सुन रखा होगा एस्टर ग्रुप, ठीक है। एस्टर ग्रुप मैंने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के वीडियो में पढ़ा रखा है। तो ये होता है एस्टर, और इसको हम जनरली या जनरल फॉर्म में हम बोलते हैं ये कौन सा है, ये पॉलिस्टर है। अब समझ में आ गया होगा आपको। हम आ, कुछ पॉलिस्टर के कपड़े भी पहनते हैं। कुछ लोगों को आपने नोटिस किया होगा कि वो पॉलिस्टर के कपड़े पहनते हैं, गर्मी, बड़ा गर्मी लगता है उसमें, ठीक है। तो ये पॉलिस्टर क्या है, इससे कपड़ा बनता है। किस लिए इसका पॉलिस्टर नाम दिया है, क्योंकि इसमें एस्टर ग्रुप होता है। चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिंपल सा क्या है, which of the following is example of copolymer. निम्न में से कौन सा है जो कोपॉलीमर का उदाहरण है। तो कोपॉलीमर का जो डेफिनेशन मैंने बताई दिया, तो इसका उदाहरण है ब्यूना एस, ठीक है, ब्यूना एस। ब्यूना एस क्या होता है अब ये समझ लेते हैं, जैसा मैंने थोड़ी देर पहले बताया। ब्यूना एस, ब्यूना का मतलब क्या होता है, ब्यूना का मतलब होता है ब्यूटाडाइन, और ब्यूटाडाइन का फॉर्मूला होता है स्टूडेंट ये, ये ब्यूटाडाइन होता है, ठीक है, ये ब्यूटाडाइन। और एस का मतलब होता है स्टाइरीन। स्टाइरीन जो होता है वो कुछ इस टाइप के होता है student, C H two double bond C H, और यहाँ पर एक बेंजीन रिंग लग जाता है, ठीक है, ये स्टाइरीन है। तो कोपॉलीमर में कितने मोनोमर होंगे, कम से कम दो मोनोमर होंगे, और ये आपस में जुड़ जाए तो आप देख लो, खुद से सोचोगे तो ये कुछ इस तरीके का होगा, किस कुछ इस तरीके से जुड़कर बनेंगे। देखो ये डबल बॉन्ड टूट जाएगा, ये डबल बॉन्ड टूट जाएगा, इनके बीच में डबल बॉन्डिंग आ जाएगी, और ये होगा C H, C H two, ये वाला डबल बॉन्ड भी टूट जाएगा, सारे डबल बॉन्ड टूट जाएंगे स्टूडेंट, सारे डबल बॉन्ड मतलब एक एक पाई बॉन्ड टूट जाएगा, और यह बेंजीन रिंग एज यूजुअल। और तो हमने इसको क्या बोल दिया है, ये जो होता है ये होता है ब्यूना, ब्यूना, और हमने क्या लिया है स्टाइरीन मतलब एस, ब्यूना एस, ठीक है। तो आप देख सकते हो मैंने दो मोनोमर तो बनाए बनाए हैं, लेकिन क्या इसमें किसी प्रकार का कोई छोटा अणु बाई प्रोडक्ट के रूप में निकल रहा है, सह उत्पाद के रूप में निकल रहा है? नहीं निकल रहा है। इसीलिए ये कौन सा, आ, आप बोलोगे कि ये कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि nylon six six is an example of. तो नाइलॉन सिक्स सिक्स किसका एग्जाम्पल है, या हर प्रकार का nylon, nylon six six, nylon six ten या नाइलॉन सिक्स, जब भी नाइलॉन आ गया तो वो पॉलीएमाइड होते हैं। जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बताया था ना कि टेरिलीन क्या होता है, एक प्रकार का पॉलिस्टर होता है, बताया था अभी थोड़ी देर पहले। वैसे ही एमाइड, पॉलीएमाइड कौन होंगे, नाइलॉन जो होते हैं वो पॉलीएमाइड होते हैं। तो एमाइड ग्रुप क्या होता है वो स्टूडेंट्स, ये होता है एमाइड ग्रुप, C O N H two, ये एमाइड ग्रुप होता है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एक ग्रुप है, एमाइड ग्रुप होता है जिसमें नाइट्रोजन होता है। तो इससे भी रिलेटेड एक बात अब अभी हम एक क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो फिलहाल नाइलॉन की कैटेगरी में यदि जो भी आता है वो एमाइड है, चलो याद कर लेना। और पॉलिस्टर तो सिर्फ आपको दो ही मिलेंगे, आपके सिलेबस में सिर्फ दो ही मिलेंगे। एक तो मैंने अभी बताया टेरिलीन, ठीक है, टेरिलीन को डेक्रॉन भी कहते हैं, ये सब नाम याद करना पड़ेगा स्टूडेंट्स। और एक होता है ग्लिप्टल, ग्लिप्टल भी क्या है, पॉलिस्टर होता है। और नाइलॉन में मैंने बता दिया नाइलॉन तीन टाइप के, नाइलॉन सिक्स, नाइलॉन सिक्स सिक्स और नाइलॉन सिक्स टेन, ये सभी क्या है, पॉलीएमाइड्स हैं। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके सामने लिखा हुआ है, अ पॉलीमर कंटेनिंग नाइट्रोजन, वो पॉलीमर जिसमें नाइट्रोजन उपलब्ध है। तो मैंने तो अभी बताया ना, नाइट्रोजन किसमें हो सकता है, पॉलीएमाइड में। पॉलीएमाइड में कौन सा ग्रुप होता है, C double bond O N H two, तो एन एच, ठीक है, ये नाइट्रोजन। अब पॉलीएमाइड कौन होता है, नाइलॉन होता है, बहुत सिंपल है ना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं हम आगे। ये क्वेश्चन लिखा हुआ है स्टूडेंट्स, क्या क्वेश्चन है कि कुछ लिखा हुआ है, ये सब कुछ फॉर्मूला लिखा हुआ है, इज अ, ये क्या है, देखो फिर से वही बात देख लेते हैं। थर्मोसेटिंग पॉलीमर है, होमोपॉलीमर है, कोपॉलीमर है, एडिशन पॉलीमर है। तो एक्चुअली में आपको याद होगा, मैंने बता भी रखा या अभी बता भी देता हूं, ये जो पॉलीमर आपके सामने जो लिखा है ये एक्चुअली में है नाइलॉन सिक्स सिक्स का पॉलीमर है। ये क्या है स्टूडेंट्स, ये है एक्चुअली में नाइलॉन सिक्स सिक्स। अब नाइलॉन सिक्स सिक्स बनता कैसे है तो मैं आपको जल्दी से बता देता हूं nylon six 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 कैसे बनता है। ये देखो, ये N H two C H two छह बार और N H two, N H two को मैं कुछ इस तरीके से लिख लिया, एन एच एच को मैंने ट्रीट कर दिया एडिपिक एसिड के साथ में। ये क्या है, हेक्सा, देखो छह बार लिखा ना, तो ये लिखा हेक्सा मेथिलीन, छह बार सी एच टू है और di amine, N H two N H two दो बार लिखा है इसलिए हेक्सामेथिलीन डाई एमीन। अच्छा, अब मैं लिख रहा हूं एडिपिक एसिड। एडिपिक एसिड क्या होता है, ये सी ओ ओ एच मैंने लिख लिया। बस आप इसको ना एक बार समझ के रख लो ताकि आपका कंफ्यूजन ना रहे। ये चार और ये सी ओ ओ एच। अब देखो याद करने का तरीका भी बता रहा हूँ। टोटल कितने कार्बन है इसमें, चार, चार यहाँ पर है और पाँच छः, इसमें भी टोटल कितने कार्बन है, छः। इसीलिए तो नाइलॉन सिक्स सिक्स कहते हैं। सिक्स सिक्स किसको रिप्रेजेंट करता है, कार्बन की संख्या को रिप्रेजेंट करता है। ये क्या है, एडिपिक एसिड बोलते हैं। अब मैं इसको लिख नहीं रहा हूं, मैं लिखना भी चाहूं तब भी आप भी खुद लिख सकते हो। ये ये बनेगा, कैसे बनेगा आप खुद सोच लो। यहां से निकला ओ एच और यहां से निकला एच, बस अब इसको कंबाइन कर दो ऑफिस में, वैसे यहाँ से निकलेगा H और यहाँ से निकल जाएगा OH। तो कंबाइन करोगे तो देखो NH, ये देखो NH, फिर सी एच टू छह बार, सी एच टू छह बार, फिर NH, ये NH, फिर CO, ये CO। तो आप देख सकते हैं एग्जैक्टली यही है। तो this is called nylon six six. और ये कैसे पॉलीमर है, क्या थर्मोसेटिंग है? नहीं, मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया नाइलॉन कैसा होता है, फाइबर होता है। क्या होमोपॉलीमर है? क्या इसमें एक ही प्रकार के मॉलिक्यूल है, एक ही प्रकार के मोनोमर है? नहीं, इसमें तो दो प्रकार के मोनोमर है। तो कौन सा पॉलीमर हो जाएगा स्टूडेंट्स? कोपॉलीमर। अगले क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं आगे। तो ये अगला क्वेश्चन है student, the monomer of nylon six is. Nylon six के मोनोमर को हम क्या बोलते हैं? तो उसके नाइलॉन सिक्स के मोनोमर को हम बोलते हैं कैप्रोलेप्टम बोलते हैं। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? कैप्रोलेप्टम। अब कैप्रोलेप्टम का मैं फॉर्मूला बता देता हूं ताकि आप कभी कंफ्यूज ना हो। अब नाइलॉन सिक्स, सिक्स मतलब कितने कार्बन? छह कार्बन। तो देख लो छह कार्बन मैं कैसे बनाने वाला हूं। तो ये मैंने बनाया C double bond O N H. मैंने बताया था ना इसमें एमाइड ग्रुप होता है। अब यहां पर कितने कार्बन और होंगे, तो एक यहां हो गया। तो देखो टोटल कितने कार्बन लगा लो, पांच कार्बन और लगा लो, ताकि टोटल कितने कार्बन हो जाएंगे, छह कार्बन। देखो एक दो तीन चार पांच और ये छह, तो इनको आपस में कंबाइन कर दिया। ठीक है, टोटल देख सकते हैं छह कार्बन हो गए, one two three four five six. बस अब आपको कुछ नहीं करना है। ये हो गया caprolactam, that is called caprolactam का ये फॉर्मूला होता है। यहां से ये बॉन्ड ब्रेक होगा, यदि आप इसको हीट करेंगे, नाइलॉन सिक्स बनाना है तो ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, ये हो गया सी डबल बॉन्ड ओ, ये देखो सी डबल बॉन्ड ओ। अभी सी डबल बॉन्ड ओ से क्या क्या जुड़ा हुआ है, ये इधर सब जुड़े हुए हैं, C S two C S two C S two C S two C S two, कितने बार है, पांच बार। तो चलो मैं रिपीटिंग जो यूनिट है उसको ऐसा लिख लिया। और इस सी एस टू से क्या जुड़ा हुआ है स्टूडेंट्स, एन एच। तो और ये आपको कभी भी ये भी दे दिया कि ये क्या है, तो ये क्या है स्टूडेंट्स, ये है एक्चुअली में नाइलॉन सिक्स, जहां जिसमें टोटल कितने कार्बन है, छह कार्बन है। कौन सा ग्रुप है, पॉलीएमाइड ग्रुप है। तो I hope आपको ये सारे क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस समझ में आए होंगे। ठीक है, thank you very much.